Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग सूट की कटिंग सीखने वाले हैं। तो देखो, प्रिंटेड सूट जब हम कट करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है कि हमारा प्रिंट जो है दोनों फ्रंट और बैक दोनों बिल्कुल एक ही साइड को जाए, ऊपर नीचे ना हो। तो इसके लिए हमने क्या कर, देखो ये नीचे को जा रहा है और एक ऊपर को जा रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आगे और पीछे के पल्ले के लिए फैब्रिक निकाल लेंगे। तो इस तरह से इसको हमने निकाल लिया है जितना हमें चौड़ाई में चाहिए, मतलब जो भी साइज़ के हिसाब से। और बस इसको प्रिंट को कैसे रखना है, दोनों पार्ट के प्रिंट को हमें बिल्कुल एक साइड को मिलाते हुए रखना है, जैसे मैंने रखा हुआ है। और अब ऐसे रखने के बाद यहाँ पर हम इसको डबल फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने इसे डबल फोल्ड कर लिया है। अब डबल फोल्ड करने के बाद यहाँ पर इसको ऊपर से बिल्कुल बराबर से रखेंगे। और यहाँ पर देखो ये हमने कैसे, देखो दो पार्ट पहले रखा था, उसके बाद फोल्ड किया तो ये हमारा चार लेयर में हो गया है। एक साइड से फोल्डेड साइड है और एक साइड से खुला भाग। अब यहाँ पर ऊपर से हमने बराबर करने के लिए कपड़े को, बराबर नहीं है तो एक लाइन खींच दिया है। अब वहीं से हम इंची टेप रखेंगे, कपड़े के बंद भाग से गले के लिए ढाई इंच पर निशान लगाएंगे। और यहाँ पर हम शोल्डर ले रहे हैं पूरा साढ़े पाँच इंच, ठीक है। तो इस तरह से हमने साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाया। और फिर इसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड को आर्म होल की लेंथ लेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, आर्म होल की लेंथ कितनी लेनी है, जो भी हमारा साइज, मतलब यहाँ पर अपने साइज़ के अकॉर्डिंग लेना है। तो ये मैं छत्तीस साइज़ के लिए साढ़े छः इंच पर आर्म होल के लिए निशान लगाई हूँ। इसके बाद यहाँ पर हमारा जैसे साढ़े छत वो सॉरी छत्तीस इंच है तो इसको हमने नौ इंच पर फिटिंग दिया। इसके बाद यहाँ पर हम दो इंच बढ़ा लेंगे मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर आप डेढ़ इंच भी मार्जिन ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पर दो इंच ले रही हूँ। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपने बिल्कुल कोने से इस तरह से डेढ़ इंच की एक लाइन खींच देंगे बिल्कुल सेंटर से, और एक हाफ इंच अंदर की साइड ऐसे पॉइंट देंगे। और बस यहाँ पर क्या करेंगे, गोलाई कर लेंगे। तो बस इस तरह से ये हम यहाँ पर गोलाई कर लेते हैं। तो एक तो हमें ये हमारा जो गोलाई दिया है ये पीछे के पल्ले में कट होगा और ये आगे वाले पल्ले में। तो कटिंग कैसे करना है वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगी, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपने आर्म होल से चौदह इंच पर इस तरह से निशान लगाएंगे नीचे की साइड। अगर आप जैसे ज़्यादा छोटी लेडीज़ का बना रहे हो तो आप तेरह इंच पर निशान लगा दीजिएगा, जो कि हम हिप के लिए निशान लगाए हैं। और इसके बाद उसका हाफ करके कमर के लिए एक पॉइंट लगाया है और वहीं पर हम यहाँ पर कमर की फिटिंग देंगे और इस तरह से यहाँ पर हम दो इंच मार्जिन ले लेंगे। और अब हम यहाँ पर कमर का निशान डाल रहे हैं, तो सॉरी कमर का हमने निशान डाला। अब यहाँ पर हम हिप का निशान डालेंगे, तो हिप जितनी है उसका हम चौथा भाग करके निशान लगाएंगे और यहाँ पर भी दो इंच मार्जिन ले लेंगे। सेम कमर का निशान लगाया है, चौथा भाग करके निशान लगाया है और दो इंच मार्जिन लिया है। अब जो हमने फिटिंग वाला निशान पॉइंट डाला है उन तीनों पॉइंटों को ऐसे मिलाते हुए पटरी से हमने लाइन खींच लेनी है।
और जो हमने मार्जिन के पॉइंट दिया है उनको भी इस तरह से मिलाते हुए लाइन खींच देंगे। तो ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हल्की सी गोलाई कर लेंगे, क्योंकि इस तरह से बिल्कुल कोना निकालते हुए हमें सिलाई नहीं लगाना है, हल्का सा गोलाई करते हुए सिलाई लगानी है। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई मतलब उसमें गोलाई करने के बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपने जो हमें जितनी भी सूट की लेंथ रखनी है वो लेंथ का निशान लगाना है, उसमें से डेढ़ इंच प्लस करके लेना है, ठीक है। जितनी लेंथ तैयार रखनी है उसमें डेढ़ इंच प्लस करके लेंगे और फिर यहाँ पर जितना घेरा रखना है घेरा का उसमें एक इंच प्लस करके निशान लगाएंगे। और बस इस तरह से निशान लगाने के बाद यहाँ पर इस तरह से लाइन खींच लिया है और बस इसकी हम ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो देखो यहाँ पर जो हमारा दूरी है इससे एक इंच दूरी रखनी है। देखो आंटी सीख रही हैं तो वो पूछ भी रही हैं बीच में और मैं आप लोगों को भी बता रही हूँ वैसे ही। और बस यहाँ पर ऐसे ही एक इंच की दूरी जो है वहाँ पर हम हाफ इंच की फैब्रिक कट कर देंगे और हाफ इंच ऐसे ही रहेगा। तो ये हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर लिया है। अब इसको पूरा ओपन करेंगे तो देखो ये पीछे वाला पल्ला हम निकाल देंगे, अंदर का जो फैब्रिक था। अब हम आगे वाले पल्ले को ऐसे ही बिल्कुल बराबर से रखेंगे और इसको बिल्कुल बराबर से रखने के बाद अब हमने यहाँ पर जो आर्म होल पे हाफ इंच अंदर की साइड डाउन किया था ना, उसको कटिंग करेंगे। तो बस इस तरह से बिल्कुल बराबर से इसको रख लेना है। और जो अब हम हाफ इंच देखो इसको हमेशा तभी कट करना है पीछे वाले पल्ले को निकाल के, ठीक है, वरना फिर आप अगर दोनों को साथ में रख के कट कर दोगे तो फिर आपके पीछे वाले पल्ले की भी कटिंग वैसे ही हो जाएगी, फिर वो अच्छा मतलब सूट आपका ख़राब हो जाएगा। तो फ्रंट पार्ट हमने फ्रंट पार्ट में लिख दिया है, मतलब आगे के पल्ले में हमने लिख लिया है, आप अपने समझने के लिए कुछ भी लिख सकते हो। और ये है पी-, पीछे वाला पल्ला, तो यहाँ पर मैंने बैक पार्ट लिख लिया है। तो ये हो गए हमारे आगे और पीछे के पल्ले की कटिंग कंप्लीट। अब यहाँ पर हम अपने पेपर पेस्टिंग की कटिंग करेंगे। तो ये हमने पेपर पेस्टिंग ले लिया है। तो मेरे पास पतला वाला पेपर पेस्टिंग था जो कि ब्लाउज़ में डिज़ाइन बनती है, मोटा वाला पेपर पेस्टिंग नहीं बचा था तो वो तो मैं इसी से काम चला रही हूँ अभी। तो और वो वाला बिना पे, पेस्ट करने वाला पेपर पेस्टिंग मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए मैं वो उसको यूज़ नहीं करती हूँ। रखा तो है मेरे पास, लेकिन अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से निशान लगाया, ढाई इंच पर हमने निशान लिया और एक इंच एक्स्ट्रा लिया, क्योंकि मार्जिन के लिए भी तो हमें चाहिए, तो हमने इस तरह से एक इंच एक्स्ट्रा लिया। और जितनी लेंथ रखनी है ना गले की, ये हम आगे वाला गला कट कर रहे हैं तो उसमें से हमने एक इंच प्लस करके लेना, मुझे सात इंच तैयार रखना है तो हम आठ इंच का इस तरह से निशान लगा रहे हैं। ये हमने निशान लगाया और इस तरह से एक लाइन खींच लेनी है। नीचे से हमने लेंथ ले ली और इधर साइड को हमने इस तरह से जितना कप पेपर पेस्टिंग के बंद भाग से हमने ढाई इंच लिया और एक इंच एक्स्ट्रा लिया और इस तरह से लाइन खींच लिया है। ये हमने यहाँ पर एक बॉक्स बना लिया है और बस उसी बॉक्स के अंदर से इस तरह से आपको अपने जो भी गले का पैटर्न देना है वो दे दीजिएगा। तो मैं इस तरह से हल्की सी ऐसी पैटर्न दे रही हूँ, तो देख सकते हो। अब हम क्या करेंगे, एक बिल्कुल ऐसे ही एक बाहर से भी निशान लगा देंगे, या फिर आप निशान लगा के कट करिए, मैं ऐसे ही कट कर ले, मतलब मैंने ऐसे ही कट कर लिया है क्योंकि कोई दिक्कत नहीं होगी।
तो मतलब लेकिन उससे एक इंच एक्स्ट्रा ही पेपर पेस्टिंग की कटिंग करना, वरना फिर आपका गड़बड़ हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको ऐसे ही बिल्कुल पकड़ेंगे, पकड़ने के बाद यहाँ पर हम इसको ऐसे कटिंग करेंगे। ये हमने यहाँ पर ऐसे थोड़ी सी कट कर लगाया और फिर इसके बाद जैसे हमने यहाँ पर गोलाई अंदर से दिया था तो अंदर वाले पेपर पेस्टिंग को भी कट करके निकाल देना है। तो बस यहाँ पर हम इसकी भी कटिंग कर लेते हैं। तो देखो ये हमारा आगे का गला कंप्लीट हो गया है, कट हो गया है। तो देख सकते हो ये हमारा आगे का गला मैंने इस तरह से पैटर्न दिया हुआ है। अब हम पीछे का पल्ला कट कर रहे हैं, तो पीछे के पल्ले की कटिंग कैसे करनी है, देखो यहाँ पर हम इस तरह से ये हमने यहाँ पर लिया और इसके बाद यहाँ पर हमको जितना हमें पेपर पेस्टिंग के बंद भाग से हमने जितना फ्रंट पार्ट में लिया था उतना ही बैक पार्ट लेना है और लेंथ हमने उसकी ली है जितनी हमें तैयार चाहिए, ठीक है। और उसमें एक इंच प्लस करके और इस तरह से ये हमने बैक पार्ट की गले की भी कटिंग कर ली है, जैसे हमने आगे के गले की कटिंग किया था। और बस इसको हमने कपड़े में रखा और रखने के बाद इसको हम प्रेस से चिपका लिए हैं। तो प्रेस करोगे तो ये चिपक जाएगा। और प्रेस कैसे रख, मतलब पेपर पेस्टिंग जो चिकना वाला भाग है उसको नीचे की साइड को रखना है और बस इस तरह से चिपका देना है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, हाफ इंच चार मतलब तीनों साइड से, ऊपर की साइड नहीं बाकी नीचे की साइड हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा कपड़ा रखते हुए यहाँ पर हम इसकी ऐसे कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से ये हम यहाँ पर इसकी कटिंग कर लेते हैं। और फिर इसके बाद यहाँ पर हमें इसकी सिलाई भी लगानी होगी। तो देख सकते हो ऊपर से जितना फैब्रिक एक्स्ट्रा था हमने बिल्कुल पेपर पेस्टिंग के बराबर से कट कर दिया है, लेकिन तीनों साइड हमने यहाँ पर हाफ इंच बचा के रखा है। तो इसको हम ऐसे फोल्ड करके सिलाई लगाते हैं। तो चलो अभी हमने ये अपने गले कट कर लिया है, आगे के पल्ले हमने पूरे कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ पर अपनी स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो इसका भी हमें पैटर्न ध्यान रखना है। इसमें मैंने जॉइंट लगाया है, क्योंकि जॉइंट इसलिए लगा है इसमें क्योंकि ये जो हमारा प्रिंट है ना, प्रिंट की वजह से, वरना हमारी स्लीव्स ऐसे भी निकल आती। तो प्रिंट को एक साइड को ही लाना है, तो इसलिए हमने यहाँ पर इनको पहले जॉइंट लगाया है थोड़ा थोड़ा सा। और फिर इसके बाद यहाँ पर इसको हमने डबल फोल्ड करके रखना है और फोल्डेड साइड से हम लेंथ लेंगे। तो हमें इसकी लेंथ जितनी तैयार रखनी उसमें से हम यहाँ पर डेढ़ इंच प्लस करके लेंगे। तो मुझे ये तैयार रखनी है चौदह इंच, तो मैंने इसकी लेंथ पूरी साढ़े पंद्रह इंच ली है। और ये जो हमारा आर्म होल साइड जुड़ेगा जाकर, इसकी लेंथ हम ले रहे हैं, जैसे जो भी हमारा सीने का साइज है उसको चार से डिवाइड करना है और चार से डिवाइड करने के बाद हाफ इंच ऐड करना है और निशान लगाना है। और अंदर की साइड हम यहाँ पर तीन इंच पर निशान लगा रहे हैं क्योंकि ये हमारे पंद्रह इंच की स्लीव्स मतलब चौदह इंच की स्लीव्स तैयार रहेगी। तो इस तरह से ये हमने अंदर की साइड तीन इंच पर निशान लगाया और इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लिया है और उसी लाइन के ऊपर यहाँ पर हम स्लीव्स का शेप दे देंगे। इस आकार का पैटर्न देना है, ये हमने यहाँ पर इस आकार का पैटर्न दे दिया सेव।
अब इसके बाद यहाँ पर आगे की साइड हम फिटिंग का नाप डालेंगे, तो जो भी हमारी फिटिंग साइज़ हो वो हम यहाँ पर डाल देंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर निशान लगाया। इसके बाद डेढ़ इंच हमें यहाँ मार्जिन ले लेना है। अब जो हमने मार्जिन लिया है वही निशान से हम इधर साइड को एक लाइन खींच लेंगे, बिल्कुल कोने तक इस तरह से पटरी की सहायता से ये हमने यहाँ पर लाइन खींच लिया। अब इसके बाद जो हमारी फिटिंग वाली फिटिंग वाला पॉइंट है और कोने की साइड एक इंच छोड़ते हुए हम निशान लगा लेंगे। और बस यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, जैसे हमने निशान लगाया वैसे ही इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर इसे कट कर लिया है। अब कट करने के बाद इसको हम पूरा ओपन करेंगे ऐसे। तो इस तरह से इसको हमने ऐसे फैला लेना है। फैलाने के बाद यहाँ पर हाफ इंच अंदर की साइड थोड़ा सा गोलाई देना है और बस इसकी हम ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर इसकी भी कटिंग कर लिया है। तो ये हो गई हमारी स्लीव्स की भी कटिंग कंप्लीट। तो हमने आगे के पल्ले, पीछे के पल्ले, गला, स्लीव सारा कट कर लिया है। अब हमें कोई भी फैब्रिक नहीं चाहिए, बस इतने में ही हमारी सारी सिलाई भी हो जाएगी, पूरा कुर्ता बन के रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखो यहाँ पर हमने गले को ऐसे जो हमने गला बनाया था ना, तो जो हमारा फैब्रिक एक्स्ट्रा है उसको हम पेपर पेस्टिंग की साइड को ऐसे फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से यहाँ पर हम सिलाई लगा लेते हैं। तो बस यहाँ पर आपको बस ऐसे ही सिलाई लगाना है। तो ये आप बड़ी बखिया से भी सिलाई लगा सकते हो। तो ये मैंने दोनों में सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ पर पेपर पेस्टिंग का सेंटर निकाल लेंगे। तो इस तरह से डबल फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर एक तह बना लेनी है और उसी के ऊपर निशान डाल देना है। ये हमने यहाँ पर एक लाइन खींच लिया है और इस तरह से ये हमने इसके सेंटर पर सेंटर निकाल लिया और इसके बाद फ्रंट वाले पार्ट का भी सेंटर निकाल लेना है। तो ये हमने दोनों का सेंटर निकाल लिया है। अब यहाँ पर हम आगे का पल्ला ले लेंगे और इसका भी सेंटर निकालेंगे, बिल्कुल फोल्ड करके रखेंगे और इस तरह से तह बना लिया है, उसी के ऊपर लाइन खींच लेंगे। तो देखो यहाँ पर हम सेंटर क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि जो हम गला बिठाएंगे ना तो वो गला हमारा बिल्कुल सेंटर पर आना चाहिए। इस तरह से सेंटर पर रखने के बाद, मतलब सेंटर निकालने के बाद सीधे साइड में हमने अपना पेपर पेस्टिंग रखा है, आप देख सकते हो। और सीधे साइड में रखने के बाद अब हम यहाँ पर बिल्कुल पेपर पेस्टिंग के साइड साइड से सिलाई लगाएंगे, बिल्कुल सेंटर पर हमने रखा है और यहाँ पर इसकी ऐसे कटिंग कर लेंगे। ये हमने यहाँ पर थोड़ा सा एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए हमें कटिंग करनी है और यहाँ पर छोटे छोटे से कट्स लगाना है जिससे कि अच्छी फिनिशिंग के साथ में फोल्ड हो जाए। और बस इसको हम इस तरह से अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और ऐसे अच्छे से इसको हम जो हमारा सीधे साइड में हमने पेपर पेस्टिंग रखा था तो वो हमारा उल्टे साइड में चला गया है। अब यहाँ पर हम ऊपर से फिनिशिंग वाली सिलाई लगा लेंगे। तो बस यहाँ पर हम सिलाई लगा देते हैं। तो देखो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। अब उल्टा करके लेंगे। अब यहाँ पर हम बड़ी बखिया से साइड साइड से सिलाई लगा देंगे क्योंकि यहाँ पर हमें तुरपाई करनी होगी।
और तुरपाई करने के लिए हम यहाँ पर बड़े बकिया से सिलाई लगा देते हैं, उसके बाद यहाँ पर तुरपाई करके इस सिलाई को खोल देते हैं। तो ये हमारा आगे का गला बन के रेडी हो गया है। अब जैसे हमने आगे का गला बना के रेडी किया है, सेम वैसे ही पीछे वाला गला भी कंप्लीट करेंगे। तो सेंटर इसका भी निकालना है और पेपर पेस्टिंग का तो हमने सेंटर निकाल ही लिया था और यहाँ पर मैंने पिन से इसे सिक्योर कर दिया है और साइड साइड से सिलाई लगा लेंगे जैसे हमने आगे वाले गले पर सिलाई लगाया था। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। तो ये हमने यहाँ पर भी सिलाई लगा लिया है और इसके बाद यहाँ पर जो पेपर पेस्टिंग अंदर का था हमने कट कर दिया। तो देखो इसकी मैंने स्पीड बढ़ा दी है जिससे कि आपका भी टाइम वेस्ट ना हो और आप समझ भी जाओ। तो जैसे हमने आगे वाले पल्ले को धीरे धीरे बताया ना, वैसे ही इसको भी बनाना है, कोई अलग नहीं बनाना है, इसीलिए मैंने यहाँ पर इसकी स्पीड बढ़ा दी है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, बड़ी बकिया से इसे भी सिल देंगे। तो यहाँ पर भी हमें तुरपाई करनी होगी, जैसे हमें फ्रंट पार्ट में तुरपाई करनी है। तो ये हो गया हमारा पीछे का गला भी कंप्लीट। अब हम यहाँ पर दोनों को रखेंगे तो दोनों का सीधा साइड अंदर की साइड को रखेंगे और दोनों का उल्टा साइड बाहर की साइड को। और बस यहाँ पर इस तरह से रखने के बाद दोनों के शोल्डर मिलाते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। तो देख सकते हो दोनों का सीधा साइड अंदर है, उल्टा साइड बाहर की साइड को, और बस यहाँ पर हम शोल्डर पर जॉइंट लगा लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर सेंटर पर सिलाई लगा दिया। अब यहाँ पर शोल्डर जोड़ने के बाद यहाँ पर हम फिटिंग डालेंगे। तो जैसे हमने इधर फिटिंग निशान लगाया था ना, सेम ऐसे ही इधर लगाएंगे। तो बस उसी निशान को हम थोड़ा सा डार्क कर लेंगे और दूसरी साइड छाप लेंगे। अब यहाँ पर हमें इंची टेप की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हमने इस तरह से छाप लिया और बस यहाँ पर हल्का सा निशान आ जाएगा, उसी के ऊपर डार्क कर लेना है। तो यहाँ पर हमें बार बार निशान लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और हमारा फिटिंग भी कंप्लीट हो जाएगा। तो हमने उसी लाइन के ऊपर सिलाई भी लगा लेनी है। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पर ये सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर हम नीचे की साइड आएंगे। तो नीचे की साइड का जो हमारा नीचे का घेरा है उसे हम चौक कंप्लीट करेंगे। तो इसको हम बोलते हैं चौक, ठीक है, नीचे की चौक। अब हम यहाँ पर इसको ऐसे फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो देखो ऐसे नीचे से फोल्ड करा, ऐसे फोल्ड करा और यहाँ पर हम ऊपर से सिलाई लगाएंगे। सेम ऐसे ही पूरे में सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको कोना बनाना सीखना है क्योंकि यही मतलब चौक में सबसे ज़्यादा ज़रूरी यही होता है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारी फिटिंग है उसके हाफ इंच ऊपर की साइड को लाएंगे और फिर इसके बाद सुई को अंदर ही कपड़े के रखेंगे और इसको हम ऐसे घुमा लेंगे। घुमाने के बाद इधर साइड को हमने सिलाई लगाया, कपड़े को अच्छे से इस तरह से मतलब सुलझा लेना है। और सुलझाने के बाद बस इस तरह से हम इसको फिर से ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर हम कोने बिल्कुल फोल्डेड साइड तक सिलाई लगाएंगे। तो देखो यहाँ पर मैं बिल्कुल आपको धीरे धीरे से दिखा रही हूँ। और फिर इधर साइड को देखो, जब भी हमें मशीन मोड़नी होती है ना तो हम क्या करते हैं, फैब्रिक के अंदर ही अपनी सुई को रखते हैं और रखने के बाद बस इस तरह से सिलाई लगाते हैं। तो बस अब हमने यहाँ पर कोना अच्छे से बना लिया, अब ऐसे ही हम पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने यहाँ पर सिलाई लगा लिया। तो देख सकते हो ये कोना हमारा कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है। अभी हम एक सिलाई इसके साइड साइड से भी लगाएंगे। तो देखो ये हमारा सिलाई ऐसे आया है।
अब जैसे हमने इसको कंप्लीट किया है, सेम ऐसे ही दूसरे साइड का भी हमने कंप्लीट कर लिया है, देख सकते हो। तो वही चीज़ दोबारा से कैसे मतलब बार-बार दिखाऊंगी तो टाइम भी वेस्ट होगा, लेकिन आपको मैंने समझा दिया कि कैसे फोल्ड, मतलब एक साइड का दिखा दिया तो दूसरे साइड का भी सेम तरीके से बना लीजिएगा। अब नीचे कैसे फोल्ड करना है और सिलाई लगा देनी है। तो देखो ये हमारी चौक भी बन के रेडी हो चुकी है। तो देखो कितनी प्यारी चौक आई है। और इसके बाद ना फिर हम साइड साइड से भी सिलाई लगा देते हैं, जो चौक है उसके बिल्कुल साइड से, ठीक है। तो वो मैंने दिखाया नहीं है, बाकी मैंने सिलाई लगाई है। तो ये हमारा पूरा सूट बन के रेडी हो गया है। तो यहाँ पर बाकी स्लीव्स कैसे लगानी है, बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है तो मैंने यहाँ पर स्लीव्स नहीं लगाया था। स्लीव्स की वीडियो अगले मतलब अगले दिन आपको मिल जाएगी कि स्लीव्स कैसे जोड़नी है, तो तब देख लेना। और बाकी इतना समझ में आया होगा, अगर जहाँ पे भी समझ नहीं आया है आप मुझसे कमेंट्स करके पूछ लेना। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।